Welcome back on Gradeup Study. तो इस 90 डेज सीरीज में आज हमारी पॉलिटी की थर्ड क्लास है। तो लास्ट क्लासेस तक हमने संविधान को शुरू किया था और उसमें संविधान सभा से जो भी इंपॉर्टेंट चीजें थी वो हमने डिस्कस की थी। तो आज हम डिस्कस करेंगे यहाँ पर संविधान के स्रोत। मैंने लास्ट क्लासेस में आपको बताया था कि जो हमारा भारतीय संविधान है वो कैसे बना हुआ है। हमने अलग-अलग देशों के संविधान में से कुछ चीजें उठाई हुई हैं, जैसे अलग-अलग देश, जैसे यूएसए हो गया, कनाडा हो गया, ऑस्ट्रेलिया हो गया, तो ये अलग-अलग देश हैं, उनके संविधान को पढ़ा गया, वहां से जो चीज अच्छी लगी उसको उठा के हमने अपने संविधान में डाल लिया। तो हमने उनके संविधान से चीजों को उधार लिया है। तो किस संविधान से क्या चीज उधार ली गई है, यहां से एग्जाम में क्वेश्चन जरूर बनता है। तो वही चीजें हम आज यहाँ पे डिस्कस करेंगे। मैं उन्हीं मेन पॉइंट्स को यहाँ पे लिखूंगा या फिर उन्हीं इंपॉर्टेंट चीजों को यहाँ पे लिखूंगा जहां से डायरेक्टली एग्जाम में क्वेश्चन बनता है। ठीक है, तो क्लास को शुरू करते हैं, देखते हैं क्या क्या वो चीज इंपॉर्टेंट है जहां से हमारे एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है या फिर बना भी हुआ है। ठीक है, चलिए, तो आज सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे या फिर क्या है ये चीज, ये है संविधान के स्रोत या फिर भारतीय संविधान के स्रोत। आप जो भी कहना चाहो वो आप कह सकते हो इसे। जैसे एग्जांपल के लिए अभी हम देखेंगे कौन सा संविधान क्या है और किस संविधान से क्या लिया हुआ है। ठीक है, चलिए, तो यहाँ पे मैं हेडिंग लिख दे रहा हूं। हेडिंग है हमारे पास भारतीय संविधान के स्रोत या फिर संविधान के स्रोत, संविधान के स्रोत। ठीक है, इंग्लिश में हम कहेंगे हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन है, भारतीय इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है, उसके सोर्सेस कहां कहां से हैं। ठीक है, तो वो चीज हम यहाँ पे देखेंगे। अब जो जो चीजें यहाँ पे मैं लिख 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 रहा हूं, सॉरी, जो मैं लिख रहा हूं वो ही इंपॉर्टेंट आप याद रखोगे तो क्वेश्चन बन जाएगा आपके एग्जाम में। ठीक है, जैसे सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे कि ब्रिटेन के संविधान से क्या-क्या चीजें उठाई गई हैं। ठीक है, चलिए, तो यहां पर मैं लिख रहा हूं ब्रिटेन, ब्रिटेन का संविधान। तो ब्रिटेन के संविधान से हमने क्या-क्या चीजें उठाई हुई हैं, यहां से एग्जाम में क्वेश्चन बन जाता है और यही चीजें हमने आज पढ़नी है। सबसे पहली चीज याद रखनी है आपने, संसदीय संसदीय शासन, ठीक है, शासन, ठीक है। ये जो चीज है ये हमने ब्रिटेन के संविधान से उठाई हुई है। इंपॉर्टेंट है, सीधा क्वेश्चन आ जाएगा कि बताइए जो ये संसदीय शासन है ये कहां से उठाया हुआ है, तो आंसर क्या होगा, ब्रिटेन का संविधान। अब याद रखिए इंपॉर्टेंट चीज जहां से एग्जाम में क्वेश्चन बना हुआ है वो क्या है, वो है आपका एकल नागरिकता या फिर सिटीजनशिप। यहां पे मैं लिख रहा हूं एकल नागरिकता, ठीक है। ये जो एकल नागरिकता है ये इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन आया हुआ है कि बताइए जो एकल नागरिकता है, सिंगल सिटीजनशिप है, ये भारत के संविधान में से कहां से ली गई है, तो आंसर क्या होगा, ब्रिटेन का संविधान। अब नेक्स्ट है मंत्रिमंडल का, मंत्रिमंडल का संसद के प्रति जिम्मेदार होना या फिर संसद के प्रति सामूहिक उत्तरदायित्व होना। जैसे मैं लिख दूं मंत्रिमंडल का संसद के प्रति सामूहिक सामूहिक रूप से उत्तरदायी होना, उत्तरदायी होना। हिंदी में स्पेलिंग चेक कर लेना, ठीक है, आप अपने एंड से लिख सकते हो। तो ये हो गए ब्रिटेन के संविधान से जो जो हमने इंपॉर्टेंट चीजें उठाई हुई हैं। और भी चीजें हो सकती हैं, लेकिन ये कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो कि आपको याद रखनी है। अब नेक्स्ट हम देखते हैं और किसके संविधान से हमने चीजें उठाई हुई हैं, ठीक है। तो ये वो वो चीजें मैं लिख रहा हूं जहां से डायरेक्टली क्वेश्चन बन जाता है, ठीक है। तो आपको भी ये चीजें याद रखनी है। इसी को आप फिंगर टिप्स में बार बार रिवाइज करोगे तो ऑटोमेटिकली आपकी मेमोरी में ये स्टोर हो जाएंगी। तो नेक्स्ट है हमारा अमेरिका। अमेरिका से हमने क्या उठाया हुआ है या फिर यूएस से हमने क्या चीजें उठाई हुई हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, वो है आपका मौलिक अधिकार। क्या है? मौलिक अधिकार, मौलिक अधिकार, अधिकार। इंग्लिश में हम इसे कहते हैं फंडामेंटल राइट्स, फंडामेंटल राइट्स। अब ये जो फंडामेंटल राइट्स है काफी इंपॉर्टेंट है, आप सभी को पता है कि जो फंडामेंटल राइट्स हैं या फिर मौलिक अधिकार हैं, एक व्यक्ति के जो जीवन में वो कितनी भूमिका निभाती है, कितनी इंपॉर्टेंट भूमिका निभाती है, तो ये आपको याद रखना है। ये कहां से उठाए हुए हैं? ये हमने अमेरिका के संविधान से उठाए हुए हैं। सीधा क्वेश्चन बन जाएगा कि बताइए जो मौलिक अधिकार हैं वो किस संविधान से उधार लिए गए हैं, क्या होगा? अमेरिका। ठीक है, आगे है राष्ट्रपति या फिर उपराष्ट्रपति, लिख लीजिए उप राष्ट्रपति। तो ये जो उपराष्ट्रपति है या फिर जो उपराष्ट्रपति की पोस्ट है ये भी हमने अमेरिका से उठाया हुआ है। अब देखिए इंपॉर्टेंट चीज है स्वतंत्र या फिर स्वतंत्र रूप से या फिर स्वतंत्र रूप से न्यायपालिका, न्यायपालिका, ठीक है, जो स्वतंत्र रूप से न्यायपालिका कार्य करती है, ये वाली चीज भी हमने अमेरिका के संविधान से उठाई हुई है। अब नेक्स्ट चीज है जुडिशियल रिव्यू, जुडिशियल रिव्यू, ठीक है, ये याद रखिए मेन जुडिशियल जो रिव्यू है ये सीधा क्वेश्चन आ जाता है, ये किस संविधान से उठाया हुआ है? ये हमारा अमेरिका के संविधान से उठाया हुआ है। हिंदी में हम इसे कहते हैं न्यायिक पुनर्विलोकन, ठीक है, मैं लिख देता हूं यहां पे न्यायिक, न्यायिक पुनर्विलोकन, पुनर्विलोकन, ठीक है, न्यायिक पुनर्विलोकन जुडिशियल रिव्यू को कहा जाता है। ये भी हमने अमेरिका के संविधान से उठाया हुआ है। अब सर्वोच्च न्यायालय की शक्तियां या फिर जो हमारा सुप्रीम कोर्ट है उसकी शक्तियां जो हैं वो भी अमेरिका के संविधान से उठाई हुई हैं। तो मैं डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट ही लिख रहा हूं, ठीक है, यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट, ठीक है, एससी का मतलब सुप्रीम कोर्ट की शक्तियां, सुप्रीम कोर्ट की या फिर सर्वोच्च न्यायालय की शक्तियां, ये चीज भी हमने अमेरिका के संविधान से उठाई हुई हैं। अब यहां पर एक चीज और ऐड कर लीजिए, वो क्या है, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को हटाने की विधि, ठीक है, ये भी लिख देता हूं, सुप्रीम कोर्ट के जजेस या फिर न्यायाधीशों, न्यायाधीशों को हटाने, हटाने की विधि, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो हमने अमेरिका के संविधान से उठाई हुई हैं। एग्जाम्पल के लिए जैसे मौलिक अधिकार यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट जो हम देश पढ़ रहे हैं वो है आपका कनाडा, ठीक है। अब कनाडा के संविधान से हमने क्या चीज उठाई हुई है ये याद रखना है आपको। यहाँ पे मैं लिख रहा हूं कनाडा या फिर कनाडा, कुछ भी लिख लो, ठीक है, कनाडा। अब कनाडा के संविधान से आपको सिर्फ एक चीज याद रखनी है, संघीय। जब भी संघीय या फिर फेडरल चीज आए ना तो मैक्सिमम टाइम आपका आंसर कनाडा ही आएगा, ठीक है। इसको आप ऐसा लिख लो, संघात्मक व्यवस्था, ठीक है, संघात्मक व्यवस्था, व्यवस्था, ठीक है, फेडरल सिस्टम। तो ये हमने कनाडा के संविधान से उठाया हुआ है, बस इस केस में आप यही याद रखो। नेक्स्ट है आपका आयरलैंड, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट कौन सा संविधान है, वो है आयरलैंड। अब आयरलैंड को कहते हैं इरिश, इस तरीके से भी कहते हैं आयरलैंड, ठीक है। आयरलैंड लिखा होगा या फिर इरिश लिखा होगा तो एक ही बात है, इसको आपने कंफ्यूजन में नहीं रखना है। तो इसमें मेन इंपॉर्टेंट है आपके डीपीएसपी, इसको कहते हैं नीति निर्देशक, निर्देशक तत्व, ठीक है, नीति निर्देशक तत्व, ये इंपॉर्टेंट है। ये एग्जाम में क्वेश्चन आ जाता है कि बताइए डीपीएसपी या फिर नीति निर्देशक तत्व किस संविधान से उठाए हुए हैं, ठीक है। तो सीधा आंसर आ जाएगा आयरलैंड या फिर जो आपका इरिश कॉन्स्टिट्यूशन है। इसमें एक चीज और ऐड कर लो, इलेक्शन, ठीक है, इलेक्शन ऑफ प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट, या फिर इसका कहने का मतलब है जो राष्ट्रपति का चुनाव है वो किस तरीके से होगा, ये भी हमने आयरलैंड के संविधान से उठाया हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका, नेक्स्ट किस देश, देश का संविधान है, वो है आपका जर्मनी, ठीक है। छोटी छोटी चीजें हैं, इसको याद रखो, यहां से सीधा सीधा क्वेश्चन बन जाता है, जर्मनी, ठीक है। तो यहां पे मैं लिख देता हूं जर्मनी।
जर्मनी, ठीक है। तो जर्मनी के संविधान से हमने क्या क्या चीजें उठाई हुई हैं, मेन चीज आपको क्या याद रखनी है, ये आपको याद रखनी है आपात काल में मौलिक मौलिक अधिकारों का निलंबन, मौलिक अधिकारों का निलंबन, ठीक है, निलंबन, ठीक है, या फिर इंग्लिश में क्या कहेंगे, suspension of fundamental rights during emergency, ठीक है। तो ये भी आपने याद रखना है। अब इसके बाद हम करेंगे आपका सोवियत यूनियन, या फिर इसको मैं डायरेक्ट लिख रहा हूं यूएसएसआर या फिर रशिया, ठीक है, यूएसएसआर या फिर रशिया, करंट में ये बन गया है रशिया। तो इनके संविधान से हमने क्या उठाया हुआ है, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले याद रखिए मौलिक मौलिक कर्तव्य, कर्तव्य, ठीक है, या फिर इसे हम कहते हैं फंडामेंटल ड्यूटीज। ये सीधा सीधा क्वेश्चन आ जाएगा कि बताइए मौलिक कर्तव्य किस देश के संविधान से उठाया हुआ है, ठीक है, एक ये याद रखिए। और एक चीज ये याद रखिए, पंचवर्षीय योजना, ठीक है, पंचवर्षीय, ठीक है, पंचवर्षीय, पंचवर्षीय योजना, पंचवर्षीय योजना, योजना, ठीक है। तो ये दो चीजें याद रखिए, ये हमने यूएसएसआर या फिर रशिया के या फिर रूस के संविधान से उठाया हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट चीज याद रखिए फ्रांस। तो फ्रांस से क्या याद रखना है आपको, एक ही चीज याद रखनी है, गणराज्य, ठीक है। तो यहां पर लिख देता हूं मैं फ्रांस, तो फ्रांस से आपको याद रखना है गणराज्य, गणतंत्र लिख लो या फिर आप लिख लो इसको गणराज्य, गणतंत्र कर लेते हैं, गणतंत्र, ठीक है। बस ये याद रखिए, फ्रांस से हमने गणतंत्र अपने जो संविधान है उसमें उठाया हुआ है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखेंगे हम ऑस्ट्रेलिया। अब ये भी इंपॉर्टेंट है, ऑस्ट्रेलिया।
ऑस्ट्रेलिया। अब ऑस्ट्रेलिया के संविधान से क्या चीजें उठाई हुई हैं ये देखेंगे। अब सबसे पहले यहां पर रखिए संयुक्त बैठक, ठीक है, संयुक्त या फिर छोटी ऊ की मात्रा आएगी, संयुक्त बैठक किसकी? राज्यसभा और लोकसभा की। राज्यसभा और लोकसभा की संयुक्त बैठक हमने ऑस्ट्रेलिया के संविधान से उठाई हुई है, ठीक है। दूसरी चीज आपको याद रखनी है समवर्ती सूची, ठीक है, समवर्ती, ठीक है, समवर्ती सूची, इंग्लिश में इसे कहते हैं कंकरेंट लिस्ट, जैसे समवर्ती, ठीक है, समवर्ती सूची, ठीक है, इंग्लिश में कहते हैं इसे कंकरेंट लिस्ट। तो ये चीजें हैं, ये ऑस्ट्रेलिया के संविधान से हमने उठाई हुई हैं, ठीक है, ये भी याद रखिए। अब नेक्स्ट हमारा देश आ जाता है दक्षिण अफ्रीका, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट चीजें हैं, वही लिखवा रहा हूं मैं आपको। दक्षिण अफ्रीका, तो दक्षिण अफ्रीका के संविधान से क्या उठाया हुआ है, तो ये याद रखिए, दक्षिण अफ्रीका के संविधान से हमने उठाया हुआ है संविधान में संशोधन की विधि, संविधान में संशोधन की विधि, ठीक है, संविधान में संशोधन की विधि, ठीक है, मीन किस तरीके से हम अपने भारतीय संविधान में संशोधन करेंगे या फिर कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करेंगे, ये हमने दक्षिण अफ्रीका के संविधान से उठाया हुआ है, ठीक है। अब नेक्स्ट हमारा एक है जापान, ये भी लिख लो आप। जापान से हमने क्या उठाया हुआ है, जापान, ठीक है, जापान के संविधान से हमने क्या उठाया हुआ है, तो जापान के संविधान से हमने उठाया हुआ है कानून द्वारा स्थापित विधि, ठीक है, कानून, सिर्फ इतना याद रखो, कानून द्वारा विधि या फिर कानून द्वारा स्थापित कर लो आप, ठीक है, विधि कर लो, स्थापित कर लो, एक ही बात है, तो मैं स्थापित कर देता हूं, स्थापित, ठीक है, कानून द्वारा स्थापित। अब ये क्या है, ये इसके अंदर आपको जाने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अब ये तो हो गया जापान के भी होगी, ये जो हमने देश पढ़े। अब इसके बाद एक चीज और आती है जो हमारी छूट रही है, वो भी आपने याद रखनी है, वो है हमारी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1931, 35, government of India act 1935, ठीक है। तो ये भी जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 है, ये आपने हिस्ट्री में पढ़ा होगा, तो वहां से भी हमने कुछ चीजें उठाई हुई हैं, वो क्या चीजें हैं, ठीक है। सबसे पहले चीज आपने याद रखनी है पब्लिक सर्विस कमीशन, ठीक है, पब्लिक सर्विस कमीशन या फिर पीएससी, ठीक है। ये जो पब्लिक सर्विस कमीशन हैं ये हमने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से उठाया हुआ है, ठीक है। अब याद रखिए यहां पे इमरजेंसी के प्रावधान, ठीक है, इमरजेंसी के प्रावधान, ठीक है, ये भी याद रखिए, ये भी हमने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से उठाए हुए। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो आपको याद रखनी है, जो कि हमने अलग-अलग देश के संविधानों से उठाए हुए हैं। जैसे एग्जांपल के लिए ये सारी चीजें हमने पढ़ी, पीछे भी हमने ये चीजें पढ़ी। देखिए जैसे ब्रिटेन से संसदीय शासन, एकल नागरिकता हो गया, फिर ये हो गया आपकी सारी चीजें, ठीक है। अमेरिका से मौलिक अधिकार, फंडामेंटल राइट्स हो गया, उपराष्ट्रपति, फिर आपका जुडिशियल रिव्यू, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, जुडिशियल रिव्यू। तो उसी तरीके से कनाडा से संघात्मक व्यवस्था, फिर आयरलैंड से हमने डीपीएसपी, ठीक है। और यहाँ पे देखो जर्मनी से आपातकाल की स्थिति में मौलिक अधिकारों का निलंबन, ठीक है। आपको पता है ना 20 और 21 को छोड़कर बाकी सारे मौलिक अधिकारों सस्पेंड हो जाते हैं जब इमरजेंसी लगती है, नेशनल इमरजेंसी, ठीक है। और रशिया से हमने मौलिक कर्तव्य और पंचवर्षीय योजना, फिर फ्रांस से गणतंत्र, फिर ऑस्ट्रेलिया से संयुक्त बैठक और हमारी समवर्ती सूची, ठीक है। और अफ्रीका, दक्षिण अफ्रीका, अफ्रीका से संविधान में संशोधन की विधि हमने उठाई हुई है, और जापान से कानून द्वारा स्थापित, और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से हमने पब्लिक सर्विस कमीशन और इमरजेंसी के प्रावधानों को उठाया हुआ है। अब ये कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो मैंने यहाँ पे लिखी हुई हैं। इसके अलावा कुछ और भी हो सकती हैं, आप बोलोगे कि सर हमने कुछ और पढ़ा भी है, तो वो भी आप इसमें ऐड कर सकते हो, लेकिन जो मुझे इंपॉर्टेंट लगी वो मैंने यहाँ पे लिख दी, ठीक है। तो आज की क्लास हमारी बस यही है, ये आपको याद रखना है, यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन जरूर बनता है, ठीक है। और इस क्लास की जो पीडीएफ है या फिर जितनी भी जो क्लासेस आ रही हैं इनकी जो पीडीएफ है ये आपको हमारी Gradeup Study एप्लीकेशन में देखने को मिल जाएंगी। आपको एप्लीकेशन डाउनलोड करना है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से रजिस्टर करो। उसमें जो फ्री पीडीएफ वाला सेक्शन होगा वहां पे जाकर आपको इन क्लासेस की पीडीएफ देखने को मिल जाएगी, ठीक है। और इस जो छोटी सी पहल Gradeup Study की है इसको शेयर जरूर करना है और अपने फैमिली मेंबर्स और फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करना है, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद, जय हिमाचल।